आज मैं आपको बताऊंगी कि आप घर पर कैसे अलेवेरा जेल बना सकते हैं और कैसे उसको पंदरा दिनों तक प्रिजर्व करके रख सकते हैं तो चलिए श्रूलते हैं सबसे पहले आपको एलेवेरा लीव्स लेनी हैं एक या एक से जादा और उसके बाद उसको तीन से चार घंडे तक आपको पानी में भीगो कर रखना है जिससे की उसका सारे इचिंग सबस्टेंस जो होते हैं वो निकल जाएं उसके बाद आपको इसको कट करना है एलेवेरा लीव को कट करने का फर्स्ट मेथर्ड ये है जो मैं आपको दिखा रही हूँ बहुत एजिली आप उसका जेल को एक्स्ट्राट कर सकते हैं देखिए ऐसे उसके बाद उसको क्यूब्स में कट कर लीजिए एंड second method के लिए आप ऐसे cut कीजे और फिर ऐसे और उसके बाद एक spoon की help से इसको scope out कर लीजे ये भी एक बहुत ही easy method है और उसके बाद आपको इसको एक blender में डाल कर कुछ ही seconds के लिए blend करना है अगर आपको इसकी consistency थोड़ी जेल टाइब रखनी है तो जस्ट कुछ seconds के लिए ही blend कीजेगा जादा नहीं मुझे personally इसकी consistency थिक पसंद नहीं है थोड़ा थिन पसंद है क्यों थोड़ा होगा तो easily बालों में लगेगा और easily wash out भी हो जाएगा जितना जेली होता है वो बालों से निकलता नहीं है chunks उसके तो आप चाहे तो इसको थोड़ा मोटा भी बना सकते है उसके बाद आपको वाइटमिन E capsules इसके अंदर डाल दीचे यह वाइटमिन E capsules इसको प्रिजर्व करने में हेल्प करती हैं वाइटमिन E capsules अगर आप डालेंगे तो यह बहुत दिन तक आपका सही रहेगा इसकी जो इसकी consistency है वो भी आपके उपर है आप ठिक बनाना चाहें या थिक बनाना चाहें और लास्ट में मैं आड कर रही हूँ Apple Cider Vinegar या ACV या आप इसको सेब का सिरका भी बोल सकते हैं Apple Cider Vinegar एक बहुत अच्छा प्रेजर्वर है और बालों में शाइन इससे बहुत आती है इसकीन के लिए बहुत अच्छा होता है और मैं हाँ पर about half teaspoon Apple Cider Vinegar इसके अंदर आड कर रही हूँ जिससे यह प्रेजर्वर रहेगा Friends आप इस Elevra Gel को अपने face पर, अपने hands, legs, अपने hair पर कहीं पर भी use कर सकते हैं और 15 days तक minimum आप इसको preserve करके रख सकते हैं और चाहे तो उससे भी जादा So friends अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे like कर दीजे और मेरे चैनल को subscribe कर दीजे अपने friends के साथ इसको share कर दीजे जिससे उनकी help हो जाए आप मुझे Facebook और Instagram पर भी follow कर सकते हैं for more tips and tricks Till then bye bye and take care